नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, थंबनेल देखकर आप लोग तो समझ ही गए होंगे कि हम लोग किस बारे में चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, मैं बताना चाहता हूं कि पिछले कुछ दिनों से waiting list के candidate के साथ कुछ उनके जज्बातों के साथ, उनकी जो उम्मीदें हैं उनके साथ एक खेल हो रहा है। अब खेल ये क्या हो रहा है मैं आप लोगों से शेयर करूंगा, आप लोग बने रहिए। दोस्तों, सबसे पहली बात तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे जितने भी waiting list के candidate हैं, हम लोग किस परिस्थिति से गुजर रहे हैं, किस परिस्थिति से चल रहे हैं, ये किसी को अवगत कराने की भी बात नहीं है। हम सभी जान रहे हैं एक दूसरे की हालत क्या है। दोस्तों, जहाँ तक हो हमारे आस पड़ोस, हमारे माता पिता, हमारे समाज के लोग, अब यहाँ तक हो रहा है कि हम लोगों को ताना भी सुनने के लिए मिलता है, कमेंट भी सुनने के लिए मिलता है कि किधर भी निकलिए, क्यों भाई क्या हुआ, तुम्हारे वेटिंग का क्या हुआ, क्या कर रहे हो, कब होगा। तो इन सभी बातों से बहुत एक मतलब मन में बहुत एक तकलीफ सी महसूस होती है कि क्या इसी दिन के लिए हम लोगों ने पढ़ाई लिखाई किया, क्या इसी दिन के लिए हम लोगों ने दिन रात एक करके मेहनत की। नहीं दोस्तों, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। हमारे समाज में हमारे साथी मित्र बहुत सारे ऐसे होते हैं जो हमारी मुसीबतों से इंटरेस्ट लेते हैं, मज़ा लेते हैं। बहुत सारे ऐसे साथी भी होते हैं जो हम लोगों की बातों को समझते हैं कि ये ये लोग इतना मेहनत किया, उनके बावजूद एग्ज़ाम पास किया, मेडिकल फिट हुआ, सारा कुछ होने के बाद बावजूद भी लोग वेटिंग में है। तो बहुत लोग समझते हैं, बहुत लोग नहीं भी समझते हैं। खैर कोई बात नहीं, हमें इन लोगों से कोई मतलब है नहीं, हमें अपनी ज़िंदगी है, हमें अपने जीना है। तो दोस्तों, मैं बताना चाहता हूँ कि हमारे waiting list के candidate के साथ, उनके जज्बातों के साथ एक खेल हो रहा है। खेल यह है कि railway की तरफ से अभी तो पूरी बात स्पष्ट नहीं हो पाई है कि ये कॉल railway का ही था। एक कॉल आता है, चाहे वो कहीं से भी हो, उस कॉल में कहा जाता है कि आपका वेटिंग क्लियर कर दिया जाएगा।
और उस कॉल में यहाँ तक बात बोली जाती है कि आपका नाम, पता, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आप किस आर आर बी में आपका वेटिंग है, इन सभी बातों को वो बताते हैं। अब दोस्त, इन सभी बातों को अगर कोई आपको कॉल करके बोले और वो अपने आप को railway का अधिकारी बताए तो आप समझ सकते हैं कि ये एक अपने आप में उम्मीद का किरण बन जाता है ये कि चलो भाई हमको railway तरफ से कॉल आया है, हमारा वेटिंग तो क्लियर होगा। अब खेल होता है शुरू। खेल ऐसा शुरू होता है कि आपका वेटिंग क्लियर कर दिया जाएगा, मैं आपको अकाउंट नंबर भेज रहा हूँ, इनमें कुछ रुपए आप हमको भेज दें। ये रुपए दस हज़ार भी हो सकते हैं, ये रुपए पचास हज़ार भी हो सकते हैं, ये रुपए एक लाख भी हो सकते हैं। अब हमारे जो वेटिंग भाई जो वेटिंग में है पिछले तीन साल तीन सालों से, अब ये चौथा साल चढ़ चुका है, तो वो समझते हैं, उन्हें ऐसा लगने लगता है कि हमारी वेटिंग क्लियर होने वाली है, चलो कुछ रुपये की मांग है, बिना रुपये दिए तो किसी चीज़ में होगा नहीं, चलो रुपए किसी तरह दे देते हैं, चाहे इंटरेस्ट में उठा के हो या ब्याज पे उठा के हो। एक मध्यम वर्ग का परिवार का एक कैंडिडेट उनको दे देता है। दोस्तों, इसी चीज़ से सावधान कराने के लिए, आप लोगों को जानकारी देने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों, ऐसे किसी भी कॉल के चक्कर में नहीं आना है, क्योंकि ये कॉल एक fraud है। fraud इसलिए है कि railway के तरफ से ऐसा कोई भी मैसेज या कोई भी कॉल किसी को जल्द नहीं किया जाता है और ना ही उनको बोला जाता है कि आपका वेटिंग क्लियर होने वाला है, इतने रुपए की मुझे आवश्यकता है। तो दोस्तों, ऐसे कॉल से आप सावधान रहें, सतर्क रहें। और जो भी भाई हमारे इस चैनल पे नए आए हैं वो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि वेटिंग से रिलेटेड जितने भी वीडियोज़ होंगे मैं आप लोगों को अपडेट करता रहूँगा। आगे भी अगर कोई न्यूज़ निकल के आता है तो मैं आप लोगों को अवगत अवश्य कराऊंगा। तो दोस्तों, कहने का अर्थ यह है कि कब तक कब तक हमारे नाम के साथ ये वेटिंग वर्ड लगा रहेगा, ये वेटिंग हमारे नाम के पीछे से कब हटेगा? क्या इसी दिन के लिए हम लोगों ने पढ़ाई लिखाई की है? क्या इसी दिन के लिए हम लोगों ने दिन रात एक किया? नहीं दोस्तों, इसलिए जहाँ भी प्रोटेस्ट हो, जहाँ भी आंदोलन हो, बिना हिंसा का रुख अपनाए, अहिंसा का मार्ग का प्रयोग कर हम लोग उस आंदोलन में शामिल हों, ताकि हम लोग शांति माहौल में अपनी बातों को सरकार तक रख सके। पिछले बार भी संसद में हंगामा हुआ वेटिंग छात्रों को लेकर कि ढाई लाख सीट है पूरे ऑल ओवर इंडिया में और कुछ ही गिने चुने बच्चे ऑल ओवर इंडिया में वेटिंग में है। अगर चाहे railway तो सभी बच्चों को उनका वेटिंग क्लियर कर सकता है, लेकिन पता नहीं किन कारणों से railway ऐसा नहीं कर पा रही है। लेकिन उम्मीद है दोस्तों कि वेटिंग सबकी क्लियर जल्द ही जल्द हो जाना चाहिए और ऐसा होना भी चाहिए, क्योंकि हम लोगों ने भी अपना पूरा हंड्रेड परसेंट दिया है और इतना कुछ करने के बावजूद अगर नहीं कुछ हो पाता है तो सरकार जितने भी waiting list के candidate हैं सभी को इच्छा मृत्यु का प्रमाण दे दे कि आप लोग इच्छा मृत्यु कर सकते हैं, तो हम लोग अपना सोच लेंगे क्या करेंगे। अब इस हम लोग इतना मेहनत किए हैं, क्यों किए? इन्हीं दिनों को देखने के लिए, अपने हक की लड़ाई लड़ने के लिए। पिछले तीन साल से हम लोग अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं, फिर भी कुछ भी उम्मीद आशा निकल के नहीं आ रहा है। लेकिन उम्मीद निकलेगा दोस्तों, हमारा वेटिंग क्लियर होना चाहिए। सरकार को हमारी बातों को मानना होगा, तभी हम लोग अपने जीवन को बेहतर बना सकते हैं। सबसे बड़ा दुख तो उस समय हो जाता है जब इतना कुछ होने के बावजूद अगर कुछ हम लोग नहीं कर पाते हैं तो आदमी किस दृष्टि से हम लोगों को देखता है, ये मुझे कहने की आवश्यकता नहीं है आप लोगों को, आप लोग बखूबी समझ रहे हैं। अगर जितने दिनों हम लोग पढ़ाई के एजुकेशन में competition के रूप में अपना समय दिए, अगर उतना समय किसी स्किल को, किसी हुनर को लेने में लगाते तो शायद आज हम आप कमा रहे होते। लेकिन बेहतर भविष्य के लिए, बेहतर ज़िंदगी जीने के लिए, समाज में एक ऊंचा नाम कमाने के लिए हम लोग पढ़ाई का रुख अपनाते हैं, पढ़ाई करते भी हैं, अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं। उसके बावजूद एग्ज़ाम निकलता है, मेडिकल फिट होते हैं और हमें वेटिंग में रख दिया जाता है। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों होता है हम लोगों के साथ? किसी भी जॉब में, कोई कोई जॉब में हमको यहाँ तक पता चलता है कि रुपया दो और जॉब ले लो, तो जिनके पास रुपए हैं वो तो दे देते हैं और जॉब किसी भी कारण से वो ले लेते हैं। लेकिन एक मध्यम वर्ग का एक कैंडिडेट, एक लड़का या एक लड़की जो अपने उम्मीद को साकार करने के लिए, अपने आशाओं को साकार करने के लिए, पूरा करने के लिए वो या तो अपने घर में सेल्फ स्टडी करता है या कहीं बाहर जाकर वो पढ़ाई करता है। उनका सारा खर्चा वर्चा किस तरह मैनेज होता है ये हम लोगों को पता है। उनके बावजूद उनका एग्ज़ाम निकलता है, मेडिकल फिट होता है, C B T one, C B T two, psycho, medical, document verification, ये सब होने के बावजूद वो वेटिंग में चला जाता है। ये क्या मजाक है साहब? हम लोग भी इंसान हैं, हम लोगों को भी इंसान का दर्जा दीजिए। पिछले साल कई जगह इंडिया में प्रोटेस्ट हो रहे थे, मैं देखा कि स्टूडेंट किन हालातों से गुजर रहे हैं, गर्मी में भूखे प्यासे अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं। क्यों? क्या इसी दिन के लिए उन्होंने पढ़ा लिखा? क्यों हमारे साथ ऐसा हो रहा है? हमारी बातों को क्यों अनसुना कर दिया जा रहा है? मैं अपने वर्तमान सरकार से इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से हाथ जोड़कर निवेदन करता हूं कि कृपया हमारी वेटिंग क्लियर कर दे, हमें भी समाज में जीने का एक उम्मीद दें ताकि हम भी समाज में सर उठाकर चल सके। अभी हम लोगों के साथ बहुत तानाबाजी हो रहा है, बहुत कमेंट कसा जाता है हम लोगों पर। प्लीज़ इन्हीं सबको देखते हुए मैं आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करता हूं कि हम लोगों का वेटिंग लिस्ट क्लियर कर दें, और आप ऐसा कर सकते हैं, क्योंकि अगर किसी विद्यार्थी का जो मेन फोकस था कि ये एग्ज़ाम निकलेगा और इस एग्ज़ाम के बाद हम जॉब में जाएंगे, तो उनके इन सपनों को साकार कीजिए, उनका वेटिंग क्लियर कर दीजिए, उनको उनको भी समाज में जीने का हक दीजिए। अगर ऐसा नहीं होता तो पूरी जवानी पढ़ाई लिखाई में निकल जाती है और हम लोग जवानी पूरा अपना पढ़ाई में निकाल देते हैं और हाथ कुछ ना आए तो इसका क्या असर पड़ेगा मानसिक तौर पर, ये आप हम सभी को पता है। इसलिए मैं सभी वेटिंग कैंडिडेट से प्रार्थना करता हूं, निवेदन करता हूं कि आप लोग हिम्मत ना हारें, हमारा वेटिंग क्लियर होगा। बस जहां भी प्रोटेस्ट का मामला हो, शांतिपूर्ण माहौल में प्रोटेस्ट करें, वहां पहुंचे। जो भी नज़दीक आसपास के हैं वहां अवश्य जाएं। वहां जाने से सभी को मोटिवेट मिलता है, सभी को बल मिलता है। इसलिए मैं आप सभी से निवेदन करता हूं कि जहां भी प्रोटेस्ट हो वहां अवश्य जाएं, उन प्रोटेस्ट को सफल बनाएं शांतिपूर्ण माहौल में। क्योंकि शांतिपूर्ण माहौल अगर नहीं करते हैं तो हम भी किसी के बच्चे हैं। अगर किसी तरह का बात हो जाता है, कोई उपद्रव सा माहौल बन जाएगा तो दिक्कत हम ही लोगों को है। इसलिए दोस्तों शांतिपूर्ण माहौल में प्रोटेस्ट करें। मैं आप सभी से निवेदन करता हूं, जो भी इस चैनल पर मेरे भाई अभी देख रहे हैं वो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं ऐसे ही न्यूज़ waiting list से रिलेटेड आप लोगों को पहुंचाता रहूँगा। जय हिंद, जय भारत।